नमस्कार दोस्तों तो आज के वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ FLAGMETWORK के बारे में, क्योंकि कुछ दिनों पहले मैंने FLAGMETWORK का एयर ड्रॉप दिया था मेरे सब्सक्राइबर्स को, व्यूअर्स को, और जिन्होंने भी ये एयर ड्रॉप पूरा किया था उन सभी को यहाँ पर दस दस हज़ार कॉइन बिल्कुल फ्री मिले थे और उनकी वैल्यू यहाँ पर लाखों में दिखाई जा रही थी। बट अचानक से आ, हमने कल रात को देखा कि इसकी वैल्यू डाउन हो चुकी है और साथ ही में हमें जो टोकन मिले थे वो भी यहाँ पर दस हज़ार टोकन के सौ टोकन बचे हैं, नाइन्टी एट टोकन बचे हैं। तो हमारे साथ एग्जैक्ट क्या हुआ है तो सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं ट्रस्ट वॉलेट के अंदर हूँ और यहाँ पर फिलहाल इसका जो करंट सिचुएशन आप देख सकते हो, प्राइस दस रुपये साढ़े दस रुपये के आसपास है। टोटल वैल्यू यहाँ पर एक हज़ार है और कॉइन मेरे वॉलेट में सिर्फ नाइन्टी एट बचे हैं। और ये मेरा हालत है दोस्तों, और कई लोगों ने इसके प्री सेल में या आईडीओ में पार्टिसिपेट किया होगा, उनकी हालत यहाँ पर और भी बुरी होगी क्योंकि उन्होंने तो यहाँ पर पैसे इन्वेस्ट किए। वैसे मैं बार-बार कहा था कि इस एयर ड्रॉप के अंदर, आईडीओ के अंदर, प्राइवेट सेल के अंदर पार्टिसिपेट मत कीजिएगा, यहाँ पर आपके साथ स्कैम हो सकता है और जिसका डर था यहाँ पर वही हुआ है। बट जिन्होंने एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट किया है उनके लिए क्या, क्या वो दस हज़ार टोकन गए या फिर अभी भी कुछ मौका बनता है। तो यहाँ पर मैं बी एस सी स्कैन के ऊपर हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल सप्लाई यहाँ पर 98 करोड़ दिखाया जा रहा है, जो कि पहले इसका टोटल सप्लाई एक हज़ार करोड़ के आसपास था। और कंपनी ने इनका ऑफिशियली रीज़न क्या बताया, क्योंकि यहाँ पर जो मैं आपको सप्लाई यहाँ पर गिन के बता रहा हूँ, इसका बहुत बड़ा रीज़न उस रीज़न के साथ मैच करता है जिससे कि हमारे टोकन यहाँ पर काफ़ी कम हुए। तो कंपनी ने ऑफिशियली यहाँ पर कहा है कि इन्होंने रिबेस किया है टोकन, यानी मैं आपको बताऊं तो सबसे बेसिक रीज़न इसका मैं देना चाहता हूं आपको, वो है इसकी प्रोग्रामिंग। तो प्रोग्रामिंग के ज़रिए जानबूझकर ऐसा बग छोड़ा जाता है दोस्तों, जिससे कि बाद में टोकन के साथ, उसकी क्वांटिटी के साथ, सप्लाई के साथ यहाँ पर छेड़छाड़ की जाए और एक राइट टाइमिंग देख के यहाँ पर जो भी होल्डर्स ने यहाँ पर लिक्विडिटी ऐड की थी, पैसा दे देकर कॉइन खरीदा था, उस लिक्विडिटी को यहाँ पे खाली किया गया है। अगर रात के सिर्फ रात के नॉर्मली एक डेढ़ बजे अचानक से लिक्विडिटी अनलॉक हो जाती है इनकी, और इन्होंने इसका रीज़न दिया है कि हमसे गलती से लिक्विडिटी अनलॉक हो गई लोगों की और फिर लोगों ने इसे बेचना चालू किया और उसके वजह से प्राइस काफ़ी डंप हुआ। बट एक्चुअली में गेम कुछ अलग था दोस्तों, मेरे ख्याल से इन्होंने खुद लिक्विडिटी अनलॉक की और हेवी सेलिंग चालू की और जो भी पैसे वहाँ पर ऐड हुए थे एक्सचेंज के ऊपर, पैनकेक स्वैप के ऊपर, वो सब उन्होंने खाली किए एंड बाद में एक बार फिर से टोकन को रिलिस्ट किया और ये रात में ही पूरा खेल चला दोस्तों। और अब हम सुबह देखते हैं तो हमारा जो भी क्वार्टर था, हमारे पास दो भी दस हज़ार कॉइन थे, वो बदल के यहाँ पर लगभग सौ कॉइन बन गए और अब इन्होंने टोटल सप्लाई भी कम कर दिया, हज़ार करोड़ का सौ करोड़ कर दिया। तो यहाँ पर पूरा खेल चल रहा है और ये पूरी तरह से एक स्कैम है, आपको यहाँ पे बच के रहना चाहिए। बट जो सौ टोकन हमें मिले उसके उससे क्या, और ये क्या ये टोकन हमारे वॉलेट में रहने के बाद स्कैम टोकन, हमारे वॉलेट को कोई इफेक्ट होगा तो नहीं दोस्तों, हमारे वॉलेट को कोई इफेक्ट नहीं होगा, हम 100% सेफ रहेंगे। यही नहीं, कोई भी टोकन जब हम वॉलेट में ऐड करते हैं तो उससे हमारे वॉलेट को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए आपको वो टेंशन तो बिल्कुल नहीं लेना। साथ ही में अगर हम किसी वेबसाइट के ऊपर हमारा वॉलेट कनेक्ट करते हैं तब भी कोई हमें इश्यू नहीं होता। सिर्फ हमें हमारे 12 रिकवरी फेज किसी को नहीं देने हैं, जो 12 पासवर्ड है किसी भी वेबसाइट के ऊपर नहीं डालने हैं, कहीं पर भी नहीं डालने हैं। इतनी बात आप याद में रखिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है we will use the rebase token. वही मैं बोल रहा हूँ आपको कि इन्होंने यूज़ किया है रिबेस टोकन, यानी टोटल सप्लाई कम किया है। तो ये एक तरह से स्कैम ही है दोस्तों। भले ही कंपनी यहाँ पर कुछ भी बोले, अपनी बाजू यहाँ पे साफ करने की कोशिश कर रही है, बट इन्होंने हमारे साथ धोखा किया है। बट जो एयर ड्रॉप में हमें टोकन मिले हैं वो हमें डेफिनेटली यहाँ पर फ़ायदा देंगे, क्योंकि ये जो अनलॉक होंगे ये इसी महीने में अनलॉक होंगे दोस्तों, शायद अगले महीने के पंद्रह तारीख तक अनलॉक हो जाए और उसके बाद आप यहाँ पर बेच पाओगे इसे और उसी से आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कीजिएगा। अगर इसे आप लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हो तो आपकी मर्जी है। बाकी वीडियो, अगर अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए एंड इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। और याद रखिए, किसी भी प्रीसेल या आईडीओ के अंदर पार्टिसिपेट मत कीजिए। अगर कोई कॉइन अच्छा लगे तो मुझे बताइए, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा, then आप उसके ऊपर डिसीजन लीजिएगा। Thank you.